Hello friends, welcome back my YouTube channel. तो Sandhya ki Rasoi में आप सभी लोगों का फिर से स्वागत है। तो आज हम लोग बनाएंगे पास्ता की रेसिपी। तो चलिए कुछ ट्रिक के साथ आपको ये पास्ता की रेसिपी बताते हैं। यहाँ पर मैंने पास्ता लिया है और पास्ते में क्या-क्या चीज़ें डालेंगे, जैसे शिमला मिर्च हो गई, टमाटर, हरी मिर्च, ये सभी चीज़ें डालेंगे। फिर मैंने एक बाउल लिया है, उसमें दो कप नाप के पास्ता लिया है। उसके बाद अब इसको हम बॉईल करेंगे। बॉईल करने के लिए मैंने यहाँ पर कढ़ाई यूज़ की है। अब कढ़ाई में पानी डाल दिया है, थोड़ा सा नमक डाला है और थोड़ा सा सरसों का ऑयल डाला है। अब ये थोड़ा सा पानी गर्म जब हो जाए तब हम इसमें पास्ता ऐड करेंगे, क्योंकि अगर आप ऐसे ही में पानी ठंडे पानी में डाल देंगे तो नीचे जाके वो चिपक जाएंगे। अब इनको लगातार थोड़ा सा चलाते रहिए जिससे कि ये नीचे जाके चिपके नहीं। तो जैसे ही ये उबलने लगेंगे अच्छे से, वैसे ये ऊपर आने लगेंगे। तो देखिए यहाँ पर हम चेक करते हैं, ये हमारे पास्ता बॉयल हो चुके हैं। इसको आप आठ मिनट मीडियम गैस में ही उबालें, बिल्कुल परफेक्ट तरीके से उबलेंगे। तो यहाँ पर हम एक स्ट्रेनर में निकाल ले रहे हैं इसको, और ये ओवर कुक ना हो जाए इसलिए इसमें ठंडा पानी ऐड कर देंगे। तो वही कढ़ाई फिर से मैंने ली, उसी में सरसों का ऑयल डाला है, ये थोड़ा गर्म हो जाए फिर इसमें हम प्याज और शिमला मिर्च के क्यूब्स डालेंगे। इनको हल्का सा फ्राई करेंगे, बहुत लाइट फ्राई करना है। तो ये यहाँ पर फ्राई हो चुके हैं, फिर इनको अब निकालना है, बहुत संभाल के, ज़्यादा ऑयल ना आ जाए इनमें। तो ये हमने निकाल लिया है। उसके बाद इसी में हम लहसुन ऐड कर देंगे। लहसुन हल्का सा सुनहरा होगा, उसके बाद इसमें हम कटा हुआ प्याज ऐड करेंगे। तो यहाँ पर ये हल्का सा लहसुन सुनहरा हो चुका है। अब इसमें हम प्याज ऐड कर देंगे और साथ में ही हरी मिर्च ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर ये हल्का सा सुनहरा होना शुरू हो चुका है। अब इसमें हम ऐड करेंगे हरा प्याज, जो आजकल मार्केट में मिलने लगा है अभी से, तो वो हरा प्याज हम इसमें डालेंगे कटा हुआ, और इसको भी हल्का सा भून लेंगे। प्याज भूनने के बाद अब इसमें हम टमाटर की प्यूरी ऐड करेंगे और इसको मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद अब इसमें मसाले ऐड करेंगे। एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच हम इसमें गरम मसाला ऐड करेंगे और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे। गरम मसाला आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, कम या ज़्यादा, और नमक भी कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। अब इसमें हम मैगी मसाला ऐड करेंगे, क्योंकि एकदम पास्ता मैगी का टेस्ट आना चाहिए, इस तरह से बनाएंगे। तो यहाँ पर एक पैकेट लिए, वो मैगी मसाला मैंने ऐड कर दिया। अब ये इसको हल्का सा मसाला पकने देंगे। मसाला पक चुका है हल्का सा, फिर इसमें हम बॉईल की हुई मटर डाल देंगे और फिर क्या, अब इसमें हम पास्ता ऐड कर देंगे। तो देखिए पास्ता एकदम खिला खिला सा लग रहा है ना, क्योंकि ये ओवर कुक नहीं हुआ है। एकदम मीडियम गैस में आप अगर इसको पकाएंगे ना तो परफेक्ट ऐसे ही खिला खिला आपका पास्ता बनेगा। तो सभी मसाले में पास्ता अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब इसमें हम जो फ्राई किए थे प्याज और शिमला मिर्च के क्यूब्स वो ऐड कर देंगे।
और साथ में ही हम इसमें नींबू ऐड करेंगे। नींबू डालने से टेस्ट बहुत अच्छा आ जाएगा। जब आप नींबू डालें ना, तब गैस बंद कर दें। अब इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो ये यहाँ पर हमारा परफेक्ट तरीके से पास्ता बन के तैयार हो चुका है एकदम से। अब इसको हम सर्व कर लेंगे। तो देखिए कितना खिला खिला पास्ता बना है, एकदम से अलग अलग एक भी चिपका नहीं है और एक भी एकदम वैसा नहीं हुआ है। देखो खिला खिला सा है बिल्कुल भी। तो ये परफेक्ट पास्ता बन के तैयार हुआ है। आप लोगों को कैसा लग रहा है? मुझे तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लग रहा है। अब इसमें कटा धनिया ऊपर से डाल देंगे तो ये और भी ज़्यादा अच्छा लगने लगा। जब आप पास्ता को बॉईल करें ना तो बड़े बर्तन में बॉईल करें और पानी ज़्यादा रखें जिससे कि वो बहुत अच्छे से बॉईल हो सके। ये एक ट्रिक है। अगर हमारी ये रेसिपी आप लोगों को पसंद आई है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, हमारी वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए और वीडियो को शेयर करिए। मिलते हैं फिर से एक न्यू वीडियो के साथ। Thanks for watching my video.